आज के ट्यूटोरियल में मैं आपको shawl collar neck kurti बनाना सिखाने वाली हूँ। इसके लिए आपको चाहिए 3.5 मीटर मेन फैब्रिक और 1 मीटर अस्तर का कपड़ा और हाफ मीटर कॉन्ट्रास्ट फैब्रिक जो हम लोग कॉलर बनाने के लिए यूज़ करेंगे। ये फैब्रिक मैंने, ये अस्तर का फैब्रिक है, ये जो ऑनफोल्ड वाला पोर्शन है वो मेरी तरफ है और जो सामने वाला पोर्शन है वो खुला पोर्शन है। ऊपर के साइड मैंने एक स्ट्रेट लाइन बना ली है। सबसे पहले मैं ऊपर का बॉडी पार्ट बनाने के लिए इसकी लेंथ लूँगी। लेंथ मैंने चौदह इंच रखी है और उसमें हाफ इंच ऐड किया है और स्केल की मदद से मैं एक स्ट्रेट लाइन बना लूँगी। ये नेक कॉलर बनाने के लिए सबसे पहले ये मैं सबसे पहले बैक बना रही हूँ, क्योंकि ये कॉलर बनाने के लिए हमें सबसे पहले बैक बनाना पड़ता है और सिर्फ फिर उसके बाद फ्रंट बनाएंगे, इसलिए ये मैं अपने अस्तर पे बैक बना रही हूँ। अब मैं ये शोल्डर का मेजरमेंट ले रही हूँ। मैं अपने शोल्डर का डिवाइड टू करके उसमें हाफ इंच ऐड कर रही हूँ। आप अपने शोल्डर का डिवाइड टू करके उसमें हाफ इंच ऐड कीजिएगा। अभी मैं अपने बस्ट का डिवाइड सिक्स कर रही हूँ और उसमें प्लस वन इंच ऐड कर रही हूँ। मेरे बस्ट है थर्टी सिक्स डिवाइड सिक्स मतलब कि छः और प्लस उसमें वन इंच ऐड करोगे मतलब कि सेवन इंच। सेवन इंच पे मैं एक मार्किंग करके स्ट्रेट लाइन बना लूँगी। ये लाइन जो बनी है वो मेरी बस्ट लाइन है और स्केल की मदद से मैं एक स्ट्रेट लाइन बना लूँगी। आप अपने बस्ट का डिवाइड सिक्स कीजिएगा। अभी मैं ये दोनों को मार्किंग करके अच्छी तरीके से स्ट्रेट लाइन बना ली है मैंने। स्ट्रेट लाइन बनाने के बाद मैंने जो शोल्डर पे साढ़े सात इंच का मार्किंग किया था वहीं पे वापस एक मार्किंग करके एक स्ट्रेट लाइन बना लूँ। स्ट्रेट लाइन बनाने के बाद अभी जो मेरी बस्ट लाइन है, बस्ट लाइन पे मैं अपने बस्ट राउंड का डिवाइड फोर करूँगी और उसमें प्लस वन पॉइंट फाइव सिम का ऐड करूँगी। मेरे बस्ट है थर्टी सिक्स, उसका मैंने डिवाइड फोर किया है और उसमें plus one point five inches add किया, इसलिए आएगा टेन पॉइंट फाइव। इसलिए मैं टेन पॉइंट फाइव इंचेस पे मार्किंग कर रही हूँ। ये मैं नाइन इंचेस पे मार्क कर रही हूँ और फिर उसमें वन पॉइंट फाइव इंचेस सिम का ऐड किया है। उसी तरीके से मैं वेस्ट लाइन पे भी मेरे वेस्ट राउंड का डिवाइड फोर करूँगी और उसमें वन पॉइंट फाइव इंचेस सिम का ऐड करूँगी और मैं एक्स्ट्रा वन इंच ले रही हूँ क्योंकि डार्ट लेना है मुझे। मैं अपनी सारी कुर्ती में डार्ट लेती हूँ, इसलिए मैंने डार्ट का वन इंच ऐड किया हुआ है। अभी मैं सारी लाइंस को जॉइंट कर लूँगी। इस तरीके से बस्ट और वेस्ट लाइन को जॉइंट कर लूँगी और आर्म होल पे शेप दे दूँगी। आर्म होल पे शेप देने के बाद इसी तरीके से मेजर टेप रख के उस तरीके से सेंटर ले लूँगी ये लाइन का और जहाँ तक मार्किंग किया है वहाँ तक मैं स्ट्रेट रखूँगी और नीचे के साइड से इस तरीके से आर्म होल का शेप ड्रॉ कर लूँगी।
अब मैं शोल्डर लाइन पे साढ़े तीन इंचेस पे नेक का मार्किंग करूँगी। साढ़े तीन इंचेस पे मैंने नेक का मार्किंग किया है और नीचे के साइड हाफ इंच पे मार्किंग करके राउंड शेप ड्रॉ कर लूँगी। इस तरीके से मैं राउंड शेप ड्रॉ कर लूँगी। राउंड शेप ड्रॉ करने के बाद शोल्डर लाइन पे ही आर्म होल के पास मैं हाफ इंचेस का मार्किंग करूँगी और क्रॉस में इस तरीके से शोल्डर स्लोप दे दूँगी, क्योंकि हमारे शोल्डर थोड़े स्लोप में होते हैं, सीधे नहीं होते हैं, इसलिए मुझे हमें इस तरीके से शोल्डर स्लोप देना पड़ता है। अभी मैं ये बैक ट्रे बन के रेडी है। अभी मैं बैक का कटिंग कर लूँगी। और ये हमारा बैग बन के तैयार है। बैग बन जाने के बाद बैग को इस तरीके से कोई भी पेपर पे, ब्राउन पेपर ले सकते हैं या न्यूज़पेपर, आप कोई भी पेपर लेके इसको बैग को अच्छी तरीके से पेपर पे रख दीजिएगा। मैंने ये पेपर के ऊपर बैग को रख दिया है और आप देख सकते हैं ऊपर के साइड्स भी मैंने काफ़ी सारा स्पेस रखा हुआ है और ये साइड में भी मैंने काफ़ी सारा स्पेस रखा हुआ है। इस तरीके से थोड़ी जगह रख के हमें बैग को अच्छी तरीके से रखना है और उसको अच्छी तरीके से ट्रेस कर लेना है। पेन या बॉल पेन से या पेंसिल से आप ट्रेस कर लेंगे इसको। shawl collar बनाने के लिए हमें पहले बैग बनाना ज़रूरी है। अगर हम अच्छी तरीके से बैग बनाएंगे तभी हम फ्रंट का shawl collar अच्छी तरीके से बना सकते हैं। और हम पहले बैग को अच्छी तरीके से ट्रेस कर लेंगे। ये मेरा बैक ट्रेस हो गया। मैंने अच्छी तरीके से बैक को ट्रेस कर लिया है। बैक को ट्रेस करने के बाद अभी मैं जो नेक के साइड से थ्री फोर्थ इंचेस का मार्किंग करूँगी। थ्री फोर्थ इंचेस मतलब सो पॉइंट सेवेंटी फाइव इंचेस का मार्किंग करूँगी और एक स्ट्रेट लाइन बना लूँगी। थ्री फोर्थ इंचेस का मैंने मार्किंग कर लिया है। थ्री फोर्थ इंचेस का मार्किंग करने के बाद मैं वापस बैक को इस तरीके से रख दूँगी और जो बैक का पीछे का नेक है, जैसे मैं कर रही हूँ मेजर, इसी तरीके से आपको मेजर करना है। मेरा मेजर आया है चार, आप देख सकते हैं। और मैं बैक को वापस उठा लूँगी और जो शोल्डर पॉइंट है वहाँ से चार इंचेस पे मार्किंग कर लूँगी। अभी मैं नेक की डिप्थ ले रही हूँ और नेक की डिप्थ मैं आठ इंच रखूँगी। ये ज़्यादा बड़ा भी नहीं होगा और छोटा भी नहीं होगा, इसलिए मैंने आठ रखा हुआ है नेक की डिप्थ। और वहाँ पे आठ इंच पे मैं मार्किंग करके एक स्ट्रेट लाइन बना लूँगी। स्केल से मदद से मैं एक स्ट्रेट लाइन बना लूँगी। अब देख सकते हैं मैंने स्केल की मदद से एक स्ट्रेट लाइन बना ली है।
स्ट्रेट लाइन बनाने के बाद उसी लाइन को आगे की तरफ ऊपर के बैक के जो मेजरमेंट किया था नेक का, वहाँ से मैं वापस कंटिन्यू कर लूँगी। मेरा मार्किंग थोड़ा साइड पे था, इसलिए मैं उसको वापस फोर इंचेस का मार्किंग करके ठीक से सीधा करके स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर ली है। लाइन को ऊपर के साइड कंटिन्यू मैं स्केल की मदद से कर रही हूँ। उसके बाद मैंने जहाँ पे चार इंच का ऊपर मार्किंग किया था, जो बैक में जो जॉइंट होने वाला, वहीं से मैं हाफ़ इंच बाहर की साइड मार्किंग करूँगी और वो हाफ़ इंच के मार्किंग को मैं शोल्डर पॉइंट के साथ अटैच कर लूँगी इस तरीके से। अटैच करने के बाद में जो कॉलर की विथ है वो मैं लूँगी। कॉलर की विथ मैं लिख रही हूँ, आप मैं जो बाहर की लाइन है वहाँ से मैं विथ ले रही हूँ। मैं साढ़े तीन इंचेस ले रही हूँ, आप साढ़े चार इंच चार इंचेस भी ले सकते हैं, आपके ऊपर है, पर ज़्यादा से ज़्यादा चार इंचेस ले सकते हैं, उससे ज़्यादा आप नहीं ले सकते हैं। अभी मैं इसको स्केल की मदद से जो मैंने मार्किंग किया था कॉलर की विथ को, उसको मैं जॉइंट कर रही हूँ। और आप देख सकते हो कि मैंने जॉइंट किया, पर ऊपर के साइड मेरा सा थोड़ा सा मेरा पेपर कम पड़ रहा है, तो आप थोड़ा सा पेपर ज़्यादा लेना। और ये इस तरीके से मैंने जिस तरीके से लाइन ड्रॉ की, आप भी कोशिश कीजिए कि आपका भी इसी तरीके से परफेक्टली शेप आए। और ये राउंड शेप दे दूँगी, बाकी का जो मैंने बचा हुआ था नेक के साइड का, वहाँ पे मैंने राउंड शेप दे दिया। अब देख सकते हो मैंने प्रॉपरली राउंड शेप दिया, ये कॉलर का हो गया है शेप। अभी मैं ये जो कॉलर के बाहर की साइड है, जो सेंटर वाला पॉइंट जो खुला है, वहाँ पे मैंने हाफ हाफ इंच का मार्किंग करके एक हाफ इंच की लाइन ड्रॉ कर ली है प्रॉपर उसके शेप में। अब देख सकते हैं वीडियो में मैंने किस तरीके से लिया हुआ है। हाफ इंच का मार्किंग करने के बाद अभी मैं ये फ्रंट मेरा प्रॉपरली रेडी हो गया हुआ है, तो अभी मैं उसका कटिंग कर लूँगी। जो हाफ इंच की लाइन है मैं वही कट कर रही हूँ और ऊपर के शोल्डर के ऊपर से भी मैं हाफ इंच लूँगी, बाकी मैं कहीं से भी हाफ इंच ऐड नहीं करूँगी, ना ही मैं शोल्डर पे ऐड करूँगी या साइड सीम या आर्म होल पे। आर्म होल पे एक पॉइंट हमारा रह गया है, वो है फ्रंट का आर्म होल का पॉइंट। जो बैक का आर्म होल होता है वो थोड़ा बाहर से होता है और फ्रंट का थोड़ा अंदर से हो रहा है, इसलिए मैं थोड़ा सा स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके हाफ इंच अंदर की साइड लेके वापस उसका आर्म होल का शेप दे रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने हाफ इंच थोड़ा अंदर की साइड लिया है और फ्रंट का आर्म होल का शेप दे दिया है। अब मैं इसको कटिंग कर लूँगी।
और ये मेरा फ्रंट अच्छी तरीके से प्रॉपरली रेडी है। ये मेरा फ्रंट और बैक का जो है वो मैंने फैब्रिक पे कटिंग आपको दिखाया था और फ्रंट का मैंने पेपर पे दिखाया ताकि फ्रंट में बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं जो हमें पेपर पे दिखाना होता है। अभी ये आप देख रहे हैं, ये मेरा फ्रंट है। ये फ्रंट का मैंने थोड़ा कटिंग कर लिया हुआ है। फ्रंट का मैं आर्म होल का क्रॉस मेजरमेंट ले रही हूँ। मेरा क्रॉस मेजरमेंट आया हुआ है आठ। आप अपने आर्म होल का क्रॉस मेजरमेंट लीजिएगा। और मैंने ये पेपर लिया है, मेरे साइड वाला पोर्शन है वो ऑन फोल्ड पोर्शन है और सामने वाला जो पोर्शन है वो खुला वाला पोर्शन है। जो ऑन फोल्ड वाला पोर्शन है वहीं से मैं एक प्रॉपरली परफेक्टली एक स्ट्रेट लाइन बना रही हूँ क्योंकि मेरा पेपर थोड़ा टेढ़ा मेरा है। और स्ट्रेट लाइन बनाने के बाद जो ऑन फोल्ड वाला पोर्शन है वहाँ से मेरे आर्म होल का क्रॉस था आठ इंचेस और उसमें प्लस वन इंचेस ऐड करूँगी, मतलब नाइन इंचेस। जहाँ से नाइन इंचेस आया है वहीं से नीचे के साइड में तीन इंचेस पे मार्किंग करके एक लाइन बना लूँगी। ये मैंने लाइन बना ली है, स्केल की मदद से मैं उसको परफेक्टली कर रही हूँ। और वापस इसको इस तरीके से लंब चौरस बना लूँगी।
दोनों कॉर्नर्स पे इस तरीके से क्रॉस लाइन कर लूँगी और जो दोनों कॉर्नर पे क्रॉस लाइन की है वहाँ से दोनों साइड से वन वन इंच का मार्किंग कर लूँगी और दोनों का सेंटर ले लूँगी। दोनों को इस तरीके से मेजर टेप को फोल्ड करके सेंटर ले लूँगी। सेंटर लेने के बाद मैं स्लीव की लेंथ रखूँगी। मैंने स्लीव की लेंथ ली है 11 इंच, तो मैं 11 प्लस उसमें 1 इंच ऐड करूँगी, मतलब sleeve length plus one inch add करूँगी। 11 प्लस 1 मतलब 12 इंचेस पे मार्किंग करके मैं स्केल से लाइन ड्रॉ कर लूँगी।
ड्रॉ करने के बाद मैं अपने स्लीव राउंड का मेजर करूँगी और उसका जो स्लीव राउंड आता है उसका डिवाइड टू करके उसमें प्लस वन इंच ऐड करूँगी। मेरा स्लीव राउंड है ग्यारह, तो मैंने यहाँ पे ग्यारह लूँगी। ऊपर की जो मार्किंग है वहाँ पे मैं ग्यारह मतलब उसका डिवाइड टू करूँगी, मतलब कि आएगा साढ़े पाँच और उसमें प्लस वन इंच ऐड करूँगी, मतलब साढ़े छः। तो मैं साढ़े छः इंचज़ पर ऐड करूँ, मार्किंग करूँगी और नीचे इसके साइड उस साढ़े छः इंचज़ में प्लस वन इंच करूँगी, मतलब साढ़े सात इंचज़ पे मैं नीचे मार्किंग कर रही हूँ नीचे का साइड जहाँ पे हम लोग हेमिंग फोल्ड करेंगे वहाँ पे। अभी मैं ये सारी लाइंस को जॉइंट कर लूँगी इस तरीके से। याद रखिए मैं वापस सबको कर रही हूँ, आप अपने स्लीव राउंड का डिवाइड टू करके उसमें प्लस वन इंच ऐड कीजिएगा। अभी मैं ऊपर के साइड में शेप दे दूँगी इस तरीके से, स्लीव का शेप दे दूँगी।
शेप देने के बाद जो सेंटर वाला जो पॉइंट है, सेंटर वाले पॉइंट से मैं हाफ इंच थोड़ा डाउन जाके वापस एक दूसरा शेप दे दूँगी। मतलब कि जो ऊपर वाला शेप है वो बैक में जॉइंट होगा और जो नीचे वाला जो हाफ इंच अंदर की साइड वाला शेप है वो फ्रंट में जॉइंट होगा। ये मेरी स्लीव रेडी है, स्लीव का पूरा पेपर पैटर्न रेडी है। अब मैं उसका कटिंग कर लूँगी। सबसे पहले ऊपर की ये लाइन को कटिंग करूँगी, साइड और नीचे उसका कटिंग कर लूँगी।
अब देख सकते हैं ये मेरे स्लीव का कटिंग हो गया है। अभी ये स्लीव का मैं एज it is fabric पे इसका कटिंग कर लूँगी। अगर मुझे
ये मैंने वापस फ्रंट लिया हुआ है। फ्रंट का अस्तर कट करने के लिए मैंने फ्रंट लिया है। फ्रंट में मैंने शोल्डर के पास एक स्ट्रेट लाइन बना ली है और ये स्ट्रेट लाइन बनाने के बाद मैं उसको कट कर रही हूँ। आप देख रहे हो मैंने स्ट्रेट लाइन बनाई और उसको मैंने कट कर लिया है। कट करने के बाद मैंने जहाँ से कट किया है वहाँ से मैं दोनों साइड से लिख लूँगी हाफ हाफ इंच ऐड करना, क्योंकि मुझे ये दोनों का अलग-अलग फैब्रिक पर कट करना है और दोनों को मैं, मैं जब कट करूँगी तो जिस साइड मैंने लिखा है वहाँ से हाफ इंच मुझे बढ़ाना है, इसलिए मैं लिख रही हूँ। अभी जो मेरे साइड वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन है, वहाँ पे उसको मैं कॉन्ट्रास्ट फैब्रिक लूँगी, क्योंकि उसमें जो मैं फैब्रिक लूँगी और जो कॉलर फोल्ड करूँगी तो वो कॉलर मुझे बाहर की साइड दिखा, और जो ये आर्म होल वाला पोर्शन है उसको मैं नॉर्मल लाइनर पे ही कट करूँगी। अभी ये देखो मैं इस तरीके से फोल्ड करूँगी, इस लेयर कॉलर को फोल्ड करूँगी तो जो आपने अस्तर डाला होगा कॉन्ट्रास्ट, वो कलर का आपका कॉलर दिखेगा, इसलिए मुझे कॉन्ट्रास्ट फैब्रिक चाहिए, मैं इसलिए मैंने वहाँ पे अलग फैब्रिक लूँगी। अभी मैं ये जो आर्म होल वाला पोर्शन है उसको मैं कट कर लूँगी। नॉर्मल ये जो मेरा बैक में जो मैंने अस्तर लिया था, मेरा जो मैचिंग अस्तर है, उसको ही मैंने इस तरीके से फोल्ड करके उसको बैक को इस तरीके से रख दिया। आर्म और सॉरी आर्म होल वाले पोर्शन को मैंने इस तरीके से रख दिया है। इसको ट्रेस कर लूँगी और फिर उसका कटिंग कर लूँगी। अब मैं इसका कटिंग कर लूँगी। कटिंग करूँगी, इसके दो पीस हो गए, एक राइट साइड लगेगा और एक लेफ़्ट साइड लगेगा, क्योंकि ये बीच में कुर्ती में जो बना रही हूँ वो बीच में कट है, इसलिए बीच में ओपनिंग रखा हुआ है, इसलिए इसके दो पार्ट निकलेंगे अलग-अलग। आप देख सकते हैं ये दो पार्ट हो गए हैं कटिंग। अभी मैं इसी तरीके से बैक जो मैंने लस्तर पे कट किया हुआ था, जो मैंने लाइनर का जो बैक कट किया था, उस लाइनर को as it is main fabric पे रखूँगी ऑन फोल्ड करके ही, और बैक का कटिंग कर लूँगी।
अब मैं जो फ्रंट का जो कॉलर वाला पीस था उसको मैं दूसरे कॉन्ट्रास्ट फैब्रिक पर, मतलब कि आप जिस कलर का भी कॉलर बनाना चाहते हैं उस कलर के फैब्रिक पर इस तरीके से रखूँगी। मैंने ऑन फोल्ड करके रखा हुआ है पेपर को और पेपर को प्रॉपरली अच्छी तरीके से स्ट्रेट रख के चौक से मार्किंग कर लिया है मैंने। आप देख सकते हैं मैंने चौक से पूरा मार्किंग कर लिया है और ये मेरा फैब्रिक ऑन फोल्ड है, मतलब इसके दो पीस कट हो गए। और देख सकते हैं जहाँ से मैंने हाफ इंच कट लिखा हुआ था वहीं से मैंने हाफ इंच भी ऐड किया हुआ है, आप देख सकते हैं। और अभी मार्किंग करने के बाद मैं इसका कटिंग कर लूँगी।
आप देख सकते हैं कि ये मैंने पूरा ऊपर के बॉडी पार्ट का कटिंग कर लिया हुआ है। ये मेरा बैक है, ये बैक का मैंने मेन फैब्रिक पे कटिंग किया है और ये अस्तर का कटिंग कर लिया है। ये फ्रंट का भी मैंने मेन फैब्रिक पे कट कर लिया है और ये देखो मैं फ्रंट को उसके ऊपर मैं आपको लाइनर रख के दिखा रही हूँ। ये मैंने लाइनर के दो पीस कट कर लिए हुए हैं फ्रंट के और ये आर्म होल वाले पोर्शन को मैंने कट कर लिया हुआ है। इस तरीके से मेरा पूरा फ्रंट और बैक का कटिंग कंप्लीट हो गया है। आप देख सकते हैं ये फ्रंट के भी मैंने दोनों पीस कट कर लिए हैं। अभी ये मैंने स्लीव का भी कटिंग कर लिया हुआ है। स्लीव के पेपर पैटर्न को as it is main fabric पर रख के मैंने कटिंग कर लिया हुआ है। और स्लीव के जो देखो ये दो पीस कट कर लिए हैं और स्लीव के जो नीचे का जो पोर्शन है जहाँ पे मैंने कॉन्ट्रास्ट बेल्ट रखा हुआ है उस बेल्ट के भी दो पीस मैंने कट कर लिए है। मैं बेल्ट को ऊपर की साइड से रखने वाली हूँ, इसलिए मैंने दो बेल्ट के पीस भी कट। आगे का कटिंग मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में दिखा रही हूँ। ये वीडियो बहुत लंबा हो रहा था इसलिए मैंने उसको दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, इसलिए दूसरे वीडियो दूसरे पार्ट में मैं आपको फ्लेयर का कटिंग और पूरा stitching दिखाने वाली हूँ, इसलिए दूसरा वीडियो ज़रूर देखिएगा।
अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।